तो गाइज ये देख रहे हो आप इनोवा हाई क्रॉस का VX variant Gurgaon Haryana में सत्ताईस लाख छियासठ हज़ार रुपये कॉस्ट करेगा। जो इसका जी एक्स वेरिएंट आता है वो कॉस्ट करता है बाईस लाख दो हज़ार रुपये। अगर इन दोनों में प्राइस डिफरेंस देखोगे तो भाई मोटा मोटा साढ़े पाँच लाख रुपए का पड़ता है। अब साढ़े पाँच लाख रुपए में आप नब्बे हज़ार किलोमीटर गाड़ी को ड्राइव कर सकते हो। अगर आपकी मान लो रनिंग ज़्यादा है तो ही इसका आप HYBRID वेरिएंट को परचेज करें, मतलब इस तो ही इसके वी एक्स वेरिएंट को परचेज करें, अदरवाइज भाई जी एक्स है वो भी आपको बिल्कुल ठीक मिलेगा। या फिर एक ये चीज़ हो सकती है कि इसके आप टॉप वेरिएंट लेना चाहते हैं तो इसके वी एक्स और जेड एक्स दो वेरिएंट को आप परचेज कर सकते हैं। इस वी एक्स वेरिएंट के अंदर आप ग्रिल देखोगे वही ग्रे स्टोन के अंदर मिलती है और 360 डिग्री कैमरा भी जो है गाड़ी के अंदर मिल जाता है। आगे क्रोम लाइनिंग का भी यूज़ मिल जाएगा। एलईडी हेडलाइट्स गाड़ी के अंदर में मिल जाती है, बट जो गाड़ी के इंडिकेटर्स हैं हेलोजन है। फ्रंट में कोई आप लोग को फॉग लाइट नहीं मिलती है, सिर्फ पार्किंग सेंसर जो है गाड़ी के अंदर में मिल जाते हैं। गाड़ी में क्या आप लोग को चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं फ्रंट प्रोफाइल में। अब साइड में देखोगे जो इस गाड़ी के ओ आर वी एम्स हैं इनके नीचे भी आप लोगों को कैमरा मिल जाएगा और ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल रिट्रैक्टेबल दोनों फंक्शन के साथ में मिल जाते हैं। डोर हैंडल्स के ऊपर के आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएगा गाड़ी को लॉक एंड अनलॉक करने के लिए। और जो गाड़ी के आप ये अलॉय व्हील्स देख रहे हो भाई ये सिल्वर फिनिश के साथ में आते हैं, जिनका टायर सेक्शन मिलता है दो सौ पंद्रह साठ आर सत्रह इंच का। फ्रंट एंड रियर गाड़ी के अंदर में दोनों में ही डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। जैसे इसका जो जी एक्स वेरिएंट आता है ना उसके अंदर भी यही सेम अलॉय व्हील्स आप लोग को मिलते हैं। अब गाड़ी की बैक प्रोफाइल में जैसे देखोगे तो इसके अंदर आपको डिफॉगर वाइपर दोनों चीज़ें मिल जाएगा। जी एक्स में क्या था वहाँ पे डिफॉगर नहीं मिलता था, सिर्फ वाइपर था। इसके अंदर आपको, आपको spoiler, high mount stop lamp और शार्क फिन का एंटीना, ये सारी चीज़ें गाड़ी के अंदर में मिल जाती है। और नीचे की तरफ में देखोगे तो आपको रफ ब्लैक फिनिश का यूज़ भी मिल जाएगा। पार्किंग सेंसर्स भी जो है गाड़ी के अंदर में मिल जाते हैं और यहाँ पीछे भी आप लोगों को कैमरे की प्लेसमेंट मिल जाएगी। जी एक्स में क्या था, सिर्फ पीछे की तरफ ही कैमरा दिया गया था। जैसे आप गाड़ी की बैक प्रोफाइल देखोगे ना तो भाई काफ़ी बढ़िया सी लग रही है ये गाड़ी। भाई मुझे पर्सनली डार्क कलर के अंदर ज़्यादा अच्छी लगी, बाकी कलर की सबकी अपनी चॉइस रहती है। जो स्पेयर व्हील की प्लेसमेंट है नीचे की तरफ में ही दी गई है, सिंगल ही गाड़ी के अंदर में एग्जॉस्ट टिप मिलती है। इस साइड में आपको इनोवा हाई क्रॉस की बैजिंग मिल जाएगी और इस साइड में वी एक्स और HYBRID की बैजिंग जो है मिल जाएगी। इलेक्ट्रिक टेल गेट जो है आप लोग को इस वी एक्स वेरिएंट में नहीं मिलेगा। जो इसका जेड एक्स वेरिएंट आएगा वहीं पे इलेक्ट्रिक टेल गेट आएगा। इसके अंदर आपको 50-50 स्प्लिट सीटें मिलेंगी। एक सीट तो देखो ऊपर हो रखी है और एक सीट जो है डाउन हो रखी है। यहाँ पे हेलोजन बल्ब के साथ में बूट लैम्प मिल जाएगा और जो एक हेडरेस्ट है यहाँ पे मिलेगा। स्पेयर व्हील को एक्सेस करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको करना पड़ेगा और स्पेस भी थोड़ा सा यहाँ पे मिल जाता है। ये दे रखा था स्पेयर व्हील के एक्सेस के लिए। थर्ड रो की सीट है ना इसकी, उनका रेक्लाइनिंग एंगल जो है काफ़ी अच्छा से मिल जाता है। अब इनको डाउन करके देखो भाई, थर्ड रो की सीट डाउन कर दी तो काफ़ी बेहतरीन सा गाड़ी के अंदर में स्पेस मिल जाता है।
जैसे क्रेस्टा आती थी ना, उसके अंदर क्या था, थर्ड रो की सीट अप होती थी, बट इसके अंदर क्या मतलब साइड में अप हो जाती थी और वो बंद जाती थी, बट इसके अंदर क्या चीज़ थी वो डाउन हो गई है। विंडो के नीचे ना कोई आपको क्रोम लाइन वगैरह का यूज नहीं मिलेगा, टिंटेड ग्लास भी जो है गाड़ी के अंदर में नहीं मिलेंगे, कोई अडास वगैरह भी जो है इस गाड़ी के अंदर में नहीं मिलेगा। गाड़ी की ओवरऑल लुक ना भाई काफ़ी अच्छी सी लगेगी। इनोवा क्रिस्टा से कंपेयर करोगे ना इस गाड़ी को तो ये वाली गाड़ी ज़्यादा बड़ी लगती है और जो Comfort है वो भी इसके अंदर ज़्यादा है कंपेरेटिवली इनोवा क्रिस्टा से। अब इसका डोर पैड पे देखो, यहाँ पे आपको चारों पावर विंडो के स्विचेज मिल जाते हैं। गाड़ी के अंदर क्या है, आपको ऊपर की तरफ तो हार्ड प्लास्टिक का यूज़ मिलेगा, बट जो गाड़ी के डोर हैंडल्स हैं वहाँ पे आपको लेदर का वर्क मिल जाएगा। नीचे की तरफ में आपको बोतल कैरी करने के लिए होल्डर भी जो है मिल जाएगा। हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर वाली सीट आ जाएगी, बट ये लेदर अपहोल्स्ट्री की सीट कवर्स नहीं आएंगी इनके अंदर, फैब्रिक की ही गाड़ी के अंदर में सीट्स आएंगी। यहाँ पे मिल जाएगा गाड़ी में लाइट लेवलिंग के लिए कंट्रोल। अब गाड़ी के अंदर बैठते हैं भाई, और नीचे की तरफ में देखोगे तो आपको फ्यूल लीवर है वो यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बोनट को खोलने के लिए लीवर है वो यहाँ पे मिल जाएगा। जो गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील है राउंड शेप के अंदर ही आता है, लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील है, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट के साथ में ये मिल जाता है। क्रूज कंट्रोल भी जो है गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं और इस साइड में जो इसके म्यूजिक सिस्टम है उससे रिलेटेड कंट्रोल्स दे रखे हैं। ऑटो हेडलैम्प्स गाड़ी के अंदर मिल जाती हैं, बट ऑटो वाइपर गाड़ी में नहीं मिलते हैं। और पैडल शिफ्टर भी भाई जो है गाड़ी के अंदर में मिल जाता है। जैसे इसका जो स्पीडोमीटर टैकोमीटर है ना वो बिल्कुल टॉप एंड वेरिएंट जैसा मिलता है। डिजिटल इसके अंदर में क्लस्टर मिल जाता है। गाड़ी में क्या है, यहाँ पे बीच में लेदर अपहोल्स्ट्री का यूज़ मिल जाएगा, बाकी ऊपर हार्ड प्लास्टिक का यूज़ है और नीचे की तरफ भी जो है आपको हार्ड प्लास्टिक ही मिलेगा। यहाँ पे मिल जाएगा गाड़ी में 12 वोल्ट का सॉकेट और ऊपर की तरफ में जो I R V M है इसके इलेक्ट्रोक्रोमिक वाले मिलते हैं। नीचे वाले वेरिएंट में क्या था वहाँ पे मैनुअल वाले थे। सनरूफ गाड़ी के अंदर नहीं आती है। यहाँ पे आपको रीडिंग लैंप्स के बटन्स मिल जाएंगे। पैसेंजर साइड सनवाइजर में देखोगे तो आपको मिरर और लैंप दोनों चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे इसका मिरर खोलूंगा ना तो इसका लैंप जो है ऑटोमेटिकली ग्लो कर जाएगा और ड्राइवर साइड में भी आपको मिरर और लैंप दोनों चीज़ें मिल जाती हैं। जो गाड़ी के अंदर में टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलती है वो टॉप एंड वेरिएंट से छोटी मिलती है इस वाले वेरिएंट में, और जो नीचे वाले वेरिएंट था ना जी एक्स उसके अंदर भी टच स्क्रीन डिस्प्ले थी। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा, इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच भी मिल जाएगा। ये गाड़ी सिर्फ आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ही मिलेगी। ये कैमरा के लिए दे रखा है, electric parking brake, auto hold और ये ड्राइव मोड, ईवी मोड और ट्रैक्शन कंट्रोल के लिए स्विच था। दो ग्लास होल्डर हैं, दो चार्जिंग के लिए सॉकेट है, एक तो यूएसबी और एक सी टाइप वाला। यूएसबी आपकी म्यूजिक सिस्टम से कनेक्ट होगी। आर्म रेस्ट जो है इसका लेदर में मिल जाता है। नीचे वाले में क्या था, वहाँ पे आपको हार्ड प्लास्टिक ही दिया गया था। ग्लो बॉक्स बिल्कुल बढ़िया सा साइज का गाड़ी के अंदर में मिल जाता है। गाड़ी के अंदर से जो विजिबिलिटी वगैरह आती है ना, नो डाउट बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी आती है। साइड विंडो से ओ आर वी एम से बिल्कुल बढ़िया सा व्यू गाड़ी के अंदर में आता है। गाड़ी को चलाने में एक नंबर का आप लोग को मज़ा आने वाला है। अब सेकंड रो में दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ें इस गाड़ी के अंदर में मिल जाती हैं।
यहाँ पे देखोगे तो आपको कर्टेन्स मिल जाते हैं भाई, ये बढ़िया चीज़ है सेकंड रो में, क्योंकि अब क्या है वैसे लगाते हैं ना तो गाड़ी में वो मज़े से नहीं आते, बट एक गाड़ी के अंदर इनबिल्ट दे देना तो वो चीज़ ज़्यादा बढ़िया सी है। या नीचे की तरफ में तो लेदर का वर्क दिया गया है, बाकी ऊपर की तरफ में जो है हार्ड प्लास्टिक ही गाड़ी के अंदर में मिलेगा। अब इसकी सेकंड रो की जो सीट को आप आगे पीछे करना चाहते हो ना तो वो आगे की तरफ में नहीं मिलता है, वो यार बड़ी मुश्किल होती है एक हाथ से करने में। या आगे की तरफ कहीं दे नहीं रखा है, या साइड में जो हैंडल प्रोवाइड है इन्हीं को ही आपको अप करके सीट को पीछे करना पड़ेगा। करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है भाई इसके अंदर में। और बाकी इन सीट को आगे करके आप इसकी थर्ड रो में एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे एसी के कंट्रोल्स जो हैं मिल जाते हैं, नीचे दो चार्जिंग के लिए सॉकेट भी इसके अंदर मिल जाते हैं और दोनों सी टाइप चार्जिंग गाड़ी के अंदर में मिलते हैं। और पीछे से कुछ ऐसा लगता है इस गाड़ी का डैशबोर्ड देखने में। ऊपर की तरफ में एम्बिएंट लाइट मिल जाते हैं, ब्लू कलर में एयर के वेंट्स मिल जाते हैं हेलोजन बल्ब के साथ में, रीडिंग लैंप्स भी जो है गाड़ी के अंदर मिल जाती है, आर्म रेस्ट भी मिल जाता है, तीन एडजस्टेबल हेड रेस्ट गाड़ी के अंदर में आ जाते हैं। और यहाँ पे भी जो है आपको हेलोजन बल्ब के साथ में रीडिंग लैम्प गाड़ी के अंदर में मिल जाती है। गाड़ी के गाड़ी की जो सीट है ना सेकंड रो की, इनको आप आगे पीछे इनका रेक्लाइनिंग एंगल सब कुछ एडजस्ट कर सकते हैं। सेकंड रो हो चाहे फर्स्ट रो, दोनों के अंदर बढ़िया Comfort मिलता है। जो इसका वी एक्स वेरिएंट है ना उसको भी आप seven seater as well as eight seater दोनों के अंदर परचेज कर सकते हैं। 8 Seater में क्या रहेगा, तीन सेकंड रो में, तीन थर्ड रो में और दो आगे, इस तरीके से 8 सीटिंग की अरेंजमेंट आएगी। बाकी इसकी थर्ड रो में मान लो तीन जने बैठ गए ना तो मामला बहुत ज़्यादा टाइट से हो जाएगा। दो जने बैठेंगे तो बिल्कुल कंफर्टेबली बैठ सकते हैं इसके अंदर में। इसके अंदर क्या है, दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं और पीछे की तरफ भी जो है आप लोग को एयर के वेंट्स गाड़ी के अंदर में मिल जाते हैं। तो Comfort गाड़ी में क्या है, आपको फर्स्ट रो हो चाहे वो सेकंड रो हो और चाहे हो वो थर्ड रो, बिल्कुल लाजवाब सा मिलेगा। तो HYBRID अगर आप लेना चाहते हो, आपकी रनिंग ज़्यादा हो तो ही HYBRID की तरफ शिफ्ट करना, या फिर आपको टॉप मॉडल की चॉइस हो तो ही इसके आप HYBRID को शिफ्ट करें। ये लगा हुआ है गाड़ी के अंदर में HYBRID वाला इंजन जो कि टू लीटर के साथ में आता है, फिफ्थ जनरेशन HYBRID है ये। 184 bhp और 188 Nm ऑफ टॉर्क ये इंजन प्रोड्यूस करता है। इंसुलेशन प्रोवाइड है। गाड़ी को चलाने में नो डाउट मजा आने वाला है। माइलेज जो कंपनी क्लेम करती है इतनी बड़ी गाड़ी की HYBRID इंजन के साथ में तेईस किलोमीटर पर लीटर की है। बाकी डिपेंड करेगा गाड़ी को किस तरीके से और किस टेरेन में आप ड्राइव कर रहे हो। तो गाइस ठीक है, यही सब कुछ था आज की इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। Bye bye.